पिक्चर शेर करी और उस पिक्चर में एक जैली फिश के अंदर एक फिश, रियल फिश दिखाई दे रही है और ये पिक्चर एकुली एक उस्ट्रेलिन फोटोग्रैफर ने खीची थी अच्छे से जात करने पर पता लगा कि जैली फिश ने उस फिश को खाया नहीं था बलकि वो फिश अपनी मर्जी से जैली फिश के अंदर गई थी जी हाँ, अक्सर अमोमन समंदर के अंदर फिश ऐसा करती है वो जैली फिश के अंदर जाती है अपने आपको प्रोटेक्ट करने के लिए ताकि प्रिडेटर्स उन्हें खा नहीं लें है न यह अमेजिंग और उसके अलावा वो उसकी स्पीड को भी अंदर रहे के कंट्रोल करती है